नमस्कार, आज की इस खास पेशकश में मैं ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां आप देख रहे हैं Desh Pradesh और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। मनसे प्रमुख को लेकर प्रदेश की राजनीति गरमाई हुई है। अब मुंबई भाजपा प्रवक्ता संजय ठाकुर ने भी उत्तर भारतीयों की पिटाई के लिए राज को पत्र लिखकर माफी मांगने की मांग की है। तो महाराष्ट्र भ्रष्टाचार निरोधी ब्यूरो ने प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों के नामों पर विभिन्न निजी कंपनियों से अट्ठावन करोड़ छियानवे लाख रुपए वसूलने के आरोपी व्यापारी जितेंद्र नवलानी के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी किया है। वहीं ठाणे के एक खिलौना व्यापारी से 6 करोड़ रुपए की रंगदारी वसूलने के आरोप में मुंब्रा पुलिस के तीन अधिकारियों समेत 10 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। इस बीच आईपीएस अधिकारी अतुल चंद कुलकर्णी को राष्ट्रीय जांच एजेंसी में अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक के पद पर तैनात किया गया है। तो उधर पूर्व सांसद छत्रपति संभाजी राजे राज्यसभा का चुनाव निर्दलीय लड़ेंगे। हालांकि उन्होंने स्वराज्य के नाम से एक संगठन की स्थापना कर दी है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे के 5 जून के अयोध्या के दौरे के विरोध का सुर अब उत्तर प्रदेश से महाराष्ट्र पहुंच गया है। मुंबई भाजपा प्रवक्ता संजय ठाकुर ने उत्तर प्रदेश के भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह के राज के विरोध के सुर में सुर मिला लिया है। ठाकुर ने उत्तर भारतीयों की पिटाई के लिए राज को पत्र लिखकर माफी मांगने की मांग की है। हालांकि मुंबई भाजपा ने ठाकुर के बयान से किनारा कर लिया है। मुंबई भाजपा ने ठाकुर के बयान से असहमति जताते हुए उनके बयान को व्यक्तिगत बताया है। वहीं ठाकुर ने पत्र में राज से मुंबई के फेरी वाले, टैक्सी चालक और मजदूरों से माफी मांगने की मांग की है। उन्होंने कहा कि यदि वे माफी मांगते हैं तो मैं खुद उत्तर प्रदेश में जाकर राज का स्वागत करूंगा। फिलहाल मैं मुंबई में रहकर ही राज का विरोध कर रहा हूं। मैं राज के विरोध के लिए अयोध्या में नहीं जाऊंगा। ठाकुर ने कहा कि संविधान के दायरे में रहकर ही राज का विरोध होना चाहिए। यदि राज ने कोई दुष्कृत्य किया है तो उसके बदले हमारा भी दुष्कृत्य करना ठीक नहीं है, लेकिन माफी मांगने के लिए राज पर दबाव बनाया जाना चाहिए। दूसरी तरफ मुंबई भाजपा प्रवक्ता उदय प्रताप सिंह ने कहा कि राज के खिलाफ ठाकुर का बयान व्यक्तिगत है। ठाकुर के बयान से मुंबई भाजपा का कोई भी संबंध नहीं है। सिंह ने कहा कि देश के किसी भी धार्मिक स्थल पर कोई भी व्यक्ति जाकर दर्शन करता है। हम अयोध्या में प्रभु श्रीराम के भक्त के रूप में राज का स्वागत करते हैं। महाराष्ट्र भ्रष्टाचार निरोधी ब्यूरो ने प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों के नामों पर विभिन्न निजी कंपनियों से अट्ठावन करोड़ छियानवे लाख रुपए वसूलने के आरोपी व्यापारी जितेंद्र नवलानी के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी किया है। इस पर शिवसेना सांसद संजय राउत ने जानना चाहा है कि कहीं आरोपी देश छोड़कर भागा तो नहीं है।
उन्होंने कहा कि अगर नवलानी देश छोड़कर भाग गया तो पक्का कुछ अधिकार संपन्न लोगों ने भागने में उसकी मदद की होगी। याद रहे कि राउत ने ही आरोप लगाया था कि ईडी अधिकारियों के इशारे पर नवलानी ने बिल्डरों और उद्यमियों से करोड़ों रुपए ऐंठे हैं। एसीबी ने ईडी अधिकारियों के नामों का इस्तेमाल करके विभिन्न उद्यमियों से वसूली करने को लेकर नवलानी एवं अन्य के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधी कानून की विभिन्न धाराओं में प्राथमिकी दर्ज की है। एक अधिकारी ने बताया कि प्राथमिकी दर्ज होने के बाद नवलानी पहुंच से बाहर है और उसने एसीबी द्वारा भेजे गए समन का जवाब भी नहीं दिया है। इसके मद्देनजर एजेंसी ने उसके खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी किया है। मई के पहले सप्ताह में दर्ज की गई प्राथमिकी के अनुसार नवलानी ने 2015 और 2021 के बीच अट्ठावन करोड़ छियानवे लाख रुपए वसूले हैं। एसीबी ने पहले दावा किया था कि दक्षिणी मुंबई में कोलाबा के रहने वाले नवलानी ने ईडी अधिकारियों के नाम पर विभिन्न कंपनियों से पैसे वसूले और खोखा कंपनियां बनाकर ऋण भी लिया। ठाणे के खिलौना व्यापारी से 6 करोड़ रुपए की रंगदारी वसूलने के आरोप में मुंब्रा पुलिस के तीन अधिकारियों समेत 10 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। निलंबित पुलिसकर्मियों में से 6 करोड़ रुपए की रंगदारी के मामले में पूछताछ की जा रही है। ठाणे के पुलिस आयुक्त के संज्ञान में यह अपराध तब आया जब शेख इब्राहिम पाशा नाम के शख्स ने शिकायती पत्र में पुलिस अधिकारियों पर 6 करोड़ रुपए वसूलने का आरोप लगाया। शिकायतकर्ता इब्राहिम पाशा ने कहा कि 12 अप्रैल को 10 पुलिसकर्मियों ने तीन निजी व्यक्तियों के साथ खिलौना कारोबारी फैजल मेमन के घर पर छापा मारा था। आरोपी अधिकारियों की पहचान मुंब्रा पुलिस स्टेशन में अपराध पुलिस निरीक्षक गीताराम शेवाले और उनके कनिष्ठ अधिकारियों पुलिस उपनिरीक्षक रवि मदने और पीएसआई हर्षल काले के रूप में हुई है। पत्र में कहा गया है कि पुलिस अधिकारी मेमन के आवास पर पहुंचे, जहां उन्हें एक एक करोड़ रुपए की तीस पेटियां मिली। सभी बॉक्सों को वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक के कैबिन में मुंब्रा थाने ले जाया गया। इसके बाद शेवाले ने मेमन से पूछताछ की कि उसे पैसे कहां से मिले। खिलौना व्यापारी मेमन ने उन्हें बताया कि ये सब उसकी मेहनत की कमाई है, लेकिन शेवाले और उसके सहयोगी ने एक न सुनी और कथित तौर पर उसके साथ मारपीट की। पत्र के अनुसार पुलिसकर्मियों ने मेमन से कहा कि जब्त रकम में से आधी रकम उन्हें दे ताकि मामले को रफा दफा किया जा सके, लेकिन उसने मिन्नत की और फिर शेवाले को दो करोड़ रुपए देने की बात तय हुई। हालांकि पुलिसकर्मियों ने छह करोड़ रुपए लेकर बाकी चौबीस करोड़ रुपए मेमन को वापस कर दिए। अब आरोपी पुलिस अधिकारियों के खिलाफ जांच के आदेश दिए गए हैं। आईपीएस अधिकारी अतुल चंद्र कुलकर्णी को राष्ट्रीय जांच एजेंसी में अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक के पद पर तैनात किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से जारी आदेश के मुताबिक 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी कुलकर्णी को एक साल के लिए केंद्रीय प्रतिनियुक्त पर इस पद पर तैनात किया गया है। कुलकर्णी फिलहाल राज्य के कारागृह विभाग में अतिरिक्त पुलिस महानिरीक्षक के पद पर तैनात है। केंद्र सरकार की ओर से जारी आदेश में कुलकर्णी को तुरंत मौजूदा पदभार से मुक्त करने को कहा गया है। कुलकर्णी की नियुक्ति के लिए एनआईए के पुलिस महानिरीक्षक के पद को बढ़ाकर अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक के स्तर का कर दिया गया है। जारी आदेश के मुताबिक कुलकर्णी अगले आदेश या एक साल तक इस पद पर रहेंगे। कुलकर्णी की एनआईए में नियुक्ति इसलिए अहम मानी जा रही है क्योंकि राष्ट्रीय जांच एजेंसी फिलहाल मुंबई में सक्रिय दाऊद गिरोह पर शिकंजा कस रही है। कुछ दिनों पहले ही उनतीस ठिकानों पर छापेमारी कर दाऊद के करीबी समझे जाने वाले पंद्रह से ज्यादा लोगों से पूछताछ हुई।
कुलकर्णी के पास मुंबई पुलिस से संयुक्त पुलिस आयुक्त और महाराष्ट्र एटीएस के प्रमुख के तौर पर काम करने का अनुभव है। बेहद ईमानदार और काबिल अधिकारियों में शामिल किए जाने वाले कुलकर्णी अपने अनुभव के दम पर मुंबई में दाऊद गिरोह की कमर तोड़ने में अहम भूमिका निभा सकते हैं। कुलकर्णी राज्य के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के प्रमुख के तौर पर भी काम कर चुके हैं। पूर्व सांसद छत्रपति संभाजी राजे राज्यसभा का चुनाव निर्दलीय लड़ेंगे। महाराष्ट्र की राज्यसभा की छह सीटों पर 10 जून को चुनाव होने वाला है। संभाजी राजे ने पुणे में निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में राज्यसभा चुनाव लड़ने की घोषणा की। उन्होंने स्वराज्य के नाम से एक संगठन स्थापित कर दिया है, जो आगे चलकर राजनीतिक दल का रूप लेगा। संभाजी राजे ने कहा कि छत्रपति शिवाजी महाराज और राजर्षि शाहू महाराज के अनुयायी लगातार मुझसे अलग से राजनीतिक दल बनाने की मांग कर रहे थे, लेकिन फिलहाल मैंने अपने राजनीतिक जीवन के पहले चरण के रूप में स्वराज्य का गठन किया है। आगे चलकर ये संगठन राजनीतिक पार्टी के रूप में तब्दील हो सकता है। मैं इस संगठन को राजनीतिक दल बनाने के लिए तैयार हूँ। मौजूदा स्थिति को देखते हुए संभाजी राजे ने कहा कि राज्यसभा की छह सीटों में से भाजपा दो, राकांपा एक, कांग्रेस एक और शिवसेना एक सीट पर आसानी से जीत सकती है, जबकि राज्यसभा की छठवीं सीट जीतने के लिए महाविकास आघाड़ी और भाजपा दोनों के पास कम वोट है। इसलिए मैं राज्यसभा की छठवीं सीट पर चुनाव लड़ूंगा। मेरी अपेक्षा है कि महाविकास आघाड़ी और भाजपा के अलावा निर्दलीय विधायक मुझे राज्यसभा चुनाव में समर्थन करेंगे। मैं इस चुनाव में समर्थन देने के लिए सभी दलों के प्रमुख नेताओं और निर्दलीय विधायकों से मुलाकात करूंगा। संभाजी राजे ने स्पष्ट किया है कि वे राज्यसभा चुनाव में किसी का दल टिकट नहीं लेंगे, वे निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। सभी दलों ने मुझे समर्थन दिया तो राज्यसभा चुनाव निर्विरोध हो सकता है। उल्लेखनीय है कि पूर्व की फडणवीस सरकार में भाजपा ने संभाजी राजे को राष्ट्रपति नामित सीट से राज्यसभा में भेजा था। संभाजी राजे का राज्यसभा का कार्यकाल खत्म हो चुका है।
नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की छापेमारी में कल देर रात मुंबई के वेस्टर्न सब अर्बन इलाके में छापेमारी की गई, जहां से दो ऐसे लोग पकड़े गए जो दाऊद के लिए फाइनेंस जमा करने का काम करते थे। तो मनसे प्रमुख राज ठाकरे के 5 जून को प्रस्तावित आगमन का विरोध तेज होता जा रहा है। वहीं पीएम मोदी ने कहा कि यह मोदी एक अलग मिट्टी का बना हुआ है, गुजरात की भूमि ने मुझे बनाया है। मैं इस बात पर विश्वास नहीं करता कि अब मुझे आराम करना चाहिए। इस बीच कांग्रेस का 3 दिन का चिंतन शिविर शुरू होने जा रहा है। इस बैठक में पार्टी को मजबूत करने से लेकर बदलाव को लेकर चर्चा होगी। तो उधर वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद के सर्वे का मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। देश भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम और उसकी कंपनी से जुड़े लोगों, स्थानों, संगठनों के खिलाफ नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की छापेमारी चल रही है। कल देर रात मुंबई के वेस्टर्न सब अर्बन इलाके में छापेमारी की गई, जहां से दो ऐसे लोग पकड़े गए जो दाऊद के लिए फाइनेंस जमा करने का काम करते थे। उन दोनों को अब कस्टडी के लिए स्पेशल कोर्ट में पेश किया जाएगा। जांच अधिकारियों के मुताबिक एनआईए की टीम ने देश के कई राज्यों में छापेमारी की है, साथ ही कई जगह केस भी दर्ज किए हैं। एनआईए ने डी कंपनी मामले में दाऊद इब्राहिम कास्कर और उसके सहयोगियों से ताल्लुक रखने वाले दो संदिग्ध लोगों को दबोचा है। उनकी पहचान आरिफ अबूबकर शेख और शकील शेख उर्फ छोटा शकील के रूप में हुई है। इन दोनों को आज एनआईए की विशेष अदालत में पेश किया जाएगा। इसके बाद पुलिस हिरासत में भेज दिया जाएगा। बता दें कि डी कंपनी दाऊद इब्राहिम की ही कंपनी है, जिसके जरिए भारत में आपराधिक गतिविधियां संचालित की जाती है। इसी महीने की शुरुआत में इस कंपनी से जुड़े लोगों के 20 जगहों पर छापे मारे गए हैं। मुंबई के माहिम इलाके में कयूम नाम के एक शख्स को राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने दबोचा था। वहीं माहिम दरगाह और हाजी अली दरगाह के प्रबंध न्यासी सुहेल खंडवानी को भी पकड़ा। इसके अलावा समीर अंगोरा को बांद्रा में डिलाइट अपार्टमेंट से पकड़ा। लगातार कार्रवाई जारी है और दाऊद के गुर्गों की संपत्तियां जब्त की जा रही है। सूत्रों ने बताया कि एनआईए ने इस मामले में किसी को भी न बख्शने की प्रतिबद्धता जताई है। शीघ्र ही कुछ अन्य स्थानों पर भी एनआईए दबिश दे सकती है। मनसे प्रमुख राज ठाकरे के 5 जून को प्रस्तावित आगमन का विरोध तेज होता जा रहा है। महाराष्ट्र में उत्तर भारतीयों के उत्पीड़न के सवाल पर राज की यात्रा के विरोध का नेतृत्व कर रहे भाजपा सांसद एवं कुश्ती संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह को संतों का आशीर्वाद मिला। संतों ने आशीर्वाद के साथ राज के विरोध में बृजभूषण सिंह के अभियान को जायज ठहराया। सांसद ने जिन संतों से उनके आश्रम जाकर भेंट की, उनमें मणिरामदास जी की छावनी के महंत एवं राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गोपाल दास, मंदिर आंदोलन के अग्रणी नेता रहे पूर्व सांसद डॉक्टर रामविलास दास वेदांती, रामलला के प्रधान अर्चक आचार्य सत्येंद्र दास, जगतगुरु रामानंदाचार्य स्वामी राम दिनेशाचार्य, हनुमान बाग के महंत जगदीश दास, दिगंबर अखाड़ा के महंत सुरेश दास, जगतगुरु परमहंस आचार्य, आंजनेय सेवा संस्थान के अध्यक्ष महंत शशिकांत दास, महामंडलेश्वर महंत गिरीश दास, संत छविराम दास आदि रहे। बृजभूषण सिंह रामवल्लभा कुंज भी गए, किंतु मंदिर के अधिकारी राजकुमार दास से उनकी भेंट नहीं हो सकी। वह अयोध्या के बाहर गए थे। यद्यपि राजकुमार दास उन संतों में अग्रणी है जिन्होंने राज ठाकरे के विरोध में सबसे पहले बृजभूषण सिंह का समर्थन किया। महंत नृत्य गोपाल दास अस्वस्थता के चलते सांसद को आशीर्वाद देने के अलावा अधिक नहीं बोल पाए, किंतु उनके उत्तराधिकारी महंत कमलनयन दास भी बृजभूषण सिंह के साथ खड़े होने वाले अग्रणी संतों में है। रामलला के प्रधान अर्चक आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा, राज ठाकरे यदि दिल से रामलला का दर्शन करना चाहते हैं तो उत्तर भारतीयों से माफी मांगे। सांसद बृजभूषण सिंह की यह मांग सर्वथा न्यायसंगत है। हम राज ठाकरे के नेतृत्व में उत्तर भारतीयों का उत्पीड़न नहीं भूल सकते। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि फिलहाल मेरा स्लो होने का कोई इरादा नहीं है। वे विधवाओं, बुजुर्गों और बेसहारा नागरिकों के लिए गुजरात सरकार की वित्तीय सहायता योजनाओं के लाभार्थियों को वीडियो लिंक के माध्यम से संबोधित कर रहे थे।
किसी के नाम का उल्लेख किए बिना उन्होंने कहा कि एक दिन एक बहुत बड़े नेता मुझसे मिले, वह नियमित रूप से राजनीतिक रूप से हमारा विरोध करते हैं, लेकिन मैं उनका सम्मान करता हूँ। वह कुछ मुद्दों पर खुश नहीं थे, इसलिए वह मुझसे मिलने आए थे। मोदी का इशारा राकांपा सुप्रीमो शरद पवार की ओर था। अपने करीबी नेताओं के यहाँ प्रवर्तन निदेशालय की रेड के बाद शरद पवार ने पीएम मोदी से 20 मिनट की मीटिंग की थी। मोदी के अनुसार पवार ने उस समय उनसे कहा था कि मोदी जी, देश ने आपको दो बार प्रधानमंत्री बनाया है, तो अब आप और क्या चाहते हैं, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए। उनका विचार था कि अगर कोई दो बार प्रधानमंत्री बना तो उसने सब कुछ हासिल कर लिया। वह नहीं जानते कि मोदी एक अलग मिट्टी का बना हुआ है। गुजरात की भूमि ने मुझे बनाया है, इसलिए मैं इसे आसान बनाने में विश्वास नहीं करता। जैसे जो हुआ वह हो गया और अब मुझे आराम करना चाहिए, इसलिए किसी भी चीज़ को आसानी से नहीं लेता। जैसे अब तक होता आया है आगे भी वैसा ही चलेगा। मैं इस सोच में विश्वास नहीं करता। मेरा सपना संतुष्टि वाला है। मैं कल्याणकारी योजनाओं के कवरेज में सौ प्रतिशत यकीन रखता हूँ। चलो अब आराम करो। नहीं, मेरा सपना है सैचुरेशन, यानी शत प्रतिशत लक्ष्य की तरफ हमें आगे बढ़ना ही है।
कांग्रेस का तीन दिन का चिंतन शिविर शुरू होने जा रहा है। इस बैठक में पार्टी को मजबूत करने से लेकर बदलाव को लेकर चर्चा होगी। कांग्रेस को खस्ताहाल स्थिति से निकालने के लिए टॉप लीडरशिप इन तीन दिनों में मैराथन मंथन करेंगे। इस बैठक के जरिए कांग्रेस अपने कार्यकर्ताओं के साथ साथ विपक्ष को भी बड़ा संदेश देने की कोशिश करेगी। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या झीलों के शहर में आयोजित इस बैठक में कांग्रेस की चिंता चिंतन शिविर से दूर होगी? पार्टी के अंदर विरोध से जूझ रही गांधी फैमिली के लिए ये शिविर इतना आसान नहीं होने वाला है। उसे बीजेपी के साथ साथ पार्टी के भीतर के विरोध से भी लड़ना होगा। कांग्रेस के 400 पुराने नेता उदयपुर पहुंच चुके हैं। सूत्रों के अनुसार कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी पार्टी के नेताओं को संबोधित करेगी। चिंतन शिविर में छह गुट बनाए गए हैं। हर गुट में 60 से 70 लोग होंगे। इस दौरान कागजी बहस नहीं होगी। कार्यक्रम के दौरान कांग्रेस के नेता केंद्र और राज्य के बीच संबंध, पूर्वोत्तर राज्यों की स्थिति, जम्मू कश्मीर का मुद्दा और सांप्रदायिक ध्रुवीकरण पर बात करेंगे। माना जा रहा है कि कांग्रेस के ये पुराने दिग्गज अपनी पुरानी धुन से पार्टी को आगे बढ़ाने की रणनीति बताएंगे। ऐसे में चिंतन में आए चुने हुए नेताओं से कांग्रेस लीडरशिप में बदलाव की उम्मीद करना बेईमानी होगी। ये ऐसे नेता हैं जो लीडरशिप के लिए एक जयकारा लगाएंगे, क्योंकि इसके लिए उन्हें पार्टी का टिकट और पद मिलना तय होगा। इस शिविर का टाइमिंग भी काफी अहम है। पार्टी संगठन का चुनाव कुछ महीने बाद होने हैं। अगस्त सितंबर में कांग्रेस का नया अध्यक्ष चुना जाना है। नया अध्यक्ष अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने नए महासचिवों और कांग्रेस वर्किंग कमेटी के साथ चार्ज संभालेंगे। वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद के सर्वे का मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। सर्वे पर रोक लगाने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। Chief justice of India Ramana ने कहा कि वे मामले को देखेंगे। अंजुमन इंतजामिया मस्जिद वाराणसी की प्रबंधन समिति ने वाराणसी कोर्ट की ओर से आदेशित काशी विश्वनाथ मंदिर ज्ञानवापी मस्जिद परिसर के सर्वेक्षण पर रोक लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख लिया था।
सीनियर एडवोकेट हुजैफा अहमदी ने कहा कि इस पर तत्काल सुनवाई की जाए, क्योंकि ज्ञानवापी के सर्वे वीडियोग्राफी का आदेश दिया गया है। इस पर सीजेआई ने याचिका के दस्तावेज मांगे हैं और कहा है कि हम कागजात देखने के बाद मामले को देखेंगे। एडवोकेट हुजैफा ने कहा कि आज वाराणसी की अदालत के फैसले पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी, इसलिए मामले को आज ही तत्काल सुनी जाए। कम से कम मामले पर यथास्थिति बनाए रखने का आदेश जारी कर दिया जाए। इसके बाद सीजेआई रमन्ना ने कहा कि अभी हमने पेपर देखा ही नहीं है, बिना पेपर देखे कोई आदेश जारी नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर अगले हफ्ते में सुनवाई कर सकता है। इस बीच वाराणसी में अंजुमन इंतजामिया मस्जिद के सदस्यों की बैठक चल रही है। तो पीस पार्टी के प्रवक्ता शादाब चौहान ने भी कहा कि हम ज्ञानवापी मस्जिद जैसे मसलों पर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। कुछ असामाजिक तत्व षड्यंत्र रचाकर ज्ञानवापी मस्जिद मथुरा जैसे मुद्दों के जरिए नफरत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। देश को नुकसान पहुंचाने का षड्यंत्र रचा जा रहा है। बता दें कि ज्ञानवापी में तहखाना और श्रृंगार गौरी मंदिर समेत पूरे परिसर की वीडियोग्राफी और सर्वे किया जाना है। इसको लेकर मुस्लिम पक्ष ने आपत्ति जताई है।
रूस यूक्रेन के बीच जंग जारी है, कोई पीछे हटने को तैयार नहीं। अहम बात यह है कि यूक्रेन मुद्दे पर पाकिस्तान ने भारत जैसा रुख दिखाया है। दोनों ही देशों ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के एक प्रस्ताव पर मतदान से परहेज किया है। तो लगातार बमबारी से यूक्रेनी शहरों के इंफ्रास्ट्रक्चर को काफी नुकसान पहुंचा है। ऐसे में फंड जुटाने के लिए राष्ट्रपति जेलेंस्की ने अपनी खाकी टी शर्ट और जैकेट नीलाम की है। वहीं श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे ने अपने देश की गंभीर चुनौतियों से निपटने की प्रतिबद्धता जताई है। तो उधर पड़ोसी देश मालदीव में भी इस वक्त माहौल बिगड़ा हुआ है। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामिन अब्दुल गयूम के खिलाफ विरोध तेज हो गया है। इस बीच अमेरिकी space construction company Orbital Assembly Corporation का दावा है कि वह साल 2025 में स्पेस होटल खोलेगी। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
ऐसा बहुत कम ही देखने को मिलता है जब भारत और पाकिस्तान किसी मुद्दे पर एकमत हो, लेकिन ऐसा हुआ है। यूक्रेन मुद्दे पर पाकिस्तान ने भारत जैसा रुख दिखाया है। दरअसल भारत और पाकिस्तान उन बारह देशों में शामिल है जिन्होंने यूक्रेन में रूसी आक्रमण से उपजे संकट को संबोधित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के एक प्रस्ताव पर मतदान से परहेज किया है। सैंतालीस सदस्यीय निकाय में इस प्रस्ताव के खिलाफ वोट करने वाले केवल दो देश यानी चीन और इरिट्रिया है। यूक्रेन पर अटैक को लेकर यूएन में रूस के खिलाफ लाए गए प्रस्तावों पर भारत ने पहले भी वोट करने से परहेज किया है। इसी क्रम में भारत ने एक बार फिर से मतदान से पहले हुई चर्चाओं में भाग लिया तथा यूक्रेन में लोगों के मानवाधिकारों के सम्मान और संरक्षण का आह्वान किया और मानव अधिकारों के वैश्विक प्रचार और संरक्षण के लिए अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया। यूएन के इस प्रस्ताव में यूक्रेन के कीव, खार्किव, चेर्निहाइव और सुमी शहरों में रूस द्वारा किए गए मानवाधिकारों के उल्लंघनों की जांच के वास्ते पहले से स्थापित जांच आयोग के लिए एक अतिरिक्त जनादेश की मांग की गई थी। इस प्रस्ताव के पक्ष में 33 वोट पड़े, जिससे इसे पारित कर दिया गया। हालांकि भारत ने बुका में नागरिकों की हत्याओं की निंदा की है और स्वतंत्र जांच के आह्वान का समर्थन भी किया है। चीन ने भी यह कहते हुए प्रस्ताव के खिलाफ मतदान किया कि यह न तो संतुलित है और न ही उद्देश्यपूर्ण है, बल्कि यह केवल तनाव बढ़ाने वाला प्रस्ताव है।
रूस यूक्रेन जंग दो महीने से भी ज़्यादा समय से जारी है। लगातार बमबारी के बीच यूक्रेनी शहरों का दुनिया से कम्युनिकेशन टूट गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बहुत नुकसान पहुंचा है। ऐसे में फंड जुटाने के लिए राष्ट्रपति जेलेंस्की ने अपनी खाकी टी शर्ट और जैकेट नीलाम की। लंदन में आयोजित किए गए एक चैरिटी ऑक्शन में जेलेंस्की की जैकेट करीब चौरासी लाख साठ हजार में बिकी। ये ऑक्शन लंदन में स्थित यूक्रेनी एम्बेसी ने ऑर्गेनाइज किया था। यह कार्यक्रम यूक्रेन दूतावास द्वारा टेट मॉडर्न में 6 मई को आयोजित किया गया था। टी शर्ट की शुरुआती कीमत पचास हजार डॉलर निर्धारित की गई थी। वहीं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जैकेट की शुरुआती कीमत करीब सैंतालीस लाख रखी गई थी। ब्रिटेन के राष्ट्रपति बोरिस जॉनसन ने लोगों से इसे ज़्यादा से ज़्यादा कीमत में खरीदने के लिए कहा, जिससे यूक्रेन में फंसे लोगों की मदद की जा सके। नीलामी से पहले जेलेंस्की ने इस कार्यक्रम को वर्चुअल तरीके से संबोधित भी किया। उन्होंने ब्रिटेन और उसके प्रमुख बोरिस जॉनसन के समर्थन के लिए उनकी सराहना की। ऑक्शन में चीनी मिट्टी से बना वासिलक्यू जग भी नीलाम किया गया। मुर्गे के आकार का कहे या मुर्गे की तरह दिखने वाला ये जग कीव के बोरुंडिया क्षेत्र में रूसी बमबारी और तबाही से बच गया था, जिसे एक महिला ने कीव दौरे पर आए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन और यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की को गिफ्ट किया था। जेलेंस्की के साइन वाली एक बॉल की भी ऑनलाइन नीलामी हुई। मेजर लीग बेसबॉल की इस बॉल पर राष्ट्रपति जेलेंस्की ने 2019 में न्यूयॉर्क की यात्रा के दौरान साइन किया था। जानकारी के मुताबिक बॉल काफ़ी अच्छी स्थिति में है। श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे ने अपने देश की गंभीर चुनौतियों से निपटने की प्रतिबद्धता जताई है। आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका को नया प्रधानमंत्री मिलने के साथ आर्थिक सुधार के संकेत मिले हैं। चार बार श्रीलंका के प्रधानमंत्री रह चुके रानिल विक्रमसिंघे ने एक बार फिर से देश के पीए के पद की कमान संभाल ली है। उन्हें राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। श्रीलंका इस समय आर्थिक संकट और हिंसा और राजनीतिक अस्थिरता से जूझ रहा है। ऐसे में अनुभवी माने जाने वाले रानिल विक्रमसिंघे का पीएम पद पर काबिज होना अहम माना जा रहा है। हालांकि उनके लिए यह एक कांटों भरा ताज है। खास बात यह है कि 225 सदस्यों वाली श्रीलंका की संसद में रानिल विक्रमसिंघे की पार्टी यूनाइटेड नेशनल पार्टी के पास सिर्फ एक सीट है, लेकिन उन्हें अन्य पार्टियों का समर्थन हासिल है। श्रीलंका की राजनीति में रानिल विक्रमसिंघे एक जाना पहचाना चेहरा है। वे यूनाइटेड नेशनल पार्टी के एकमात्र सांसद हैं जो चार बार श्रीलंका के पीएम बन चुके हैं। इससे पहले रानिल विक्रमसिंघे 7 मई उन्नीस सौ तिरानवे से 18 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे, 8 दिसंबर 2001 से 6 अप्रैल 2004, 9 जनवरी 2015 से 26 अक्टूबर 2018 और 15 दिसंबर 2018 से 21 नवंबर 2019 तक श्रीलंका के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। राष्ट्रपति प्रेमदासा की हत्या के बाद उन्होंने पहली बार श्रीलंका के प्रधानमंत्री पद की कमान संभाली। उन्नीस सौ चौरानवे के राष्ट्रपति चुनाव के अभियान के दौरान गामिनी दिसानायके की हत्या के बाद नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें विपक्ष का नेता नियुक्त किया गया था। पीएम विक्रमसिंघे ने भारत श्रीलंका संबंधों के बेहतर होने की बात कही है।
भारतीय उपमहाद्वीप में कई देशों की स्थिति ठीक नहीं चल रही है। इन देशों को गहरे राजनीतिक तथा आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है। भारत के पड़ोसी देश मालदीव में भी इस वक्त माहौल बिगड़ा हुआ है। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामिन अब्दुल गयूम के खिलाफ विरोध तेज हो गया है। अब्दुल गयूम के खिलाफ देश में जगह जगह विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। पूर्व राष्ट्रपति यामिन के राज्य में खजाने से अरबों रुपए चुराने की खबर सामने आने के बाद से जनता काफी नाराज है। ऐसा दावा किया जा रहा है कि वह अपने निजी खाते में 450 करोड़ रुपए जमा कर फरार है। प्रदर्शनकारी यामिन को गिरफ्तार करने की मांग कर रहे हैं। प्रदर्शनकारियों ने उनके आवास के दरवाजे, दीवार और यामिन के पार्टी कार्यालय की दीवार पर पेंट कर दिया है। सड़कों पर भी झंडे गाड़ दिए गए हैं। प्रदर्शनकारी नाराज है क्योंकि मालदीव के लोग घोर गरीबी से जूझ रहे हैं, लेकिन यामिन और उनका परिवार विलासिता के जीवन का आनंद ले रहा है। यामिन उस स्थान पर एक मिलियन डॉलर का घर बना रहे हैं जहां वह वर्तमान में रह रहे हैं। इस खबर से भी लोगों में बेहद गुस्सा है। बता दें कि मालदीव हिंद महासागर के बीचों बीच बसा एक छोटा सा देश है। यहाँ की आबादी लगभग पाँच लाख है। कोरोना वायरस ने मालदीव की टूरिज्म आधारित अर्थव्यवस्था को खासा नुकसान पहुंचाया है। मालदीव आवश्यक चीज़ों की आपूर्ति के लिए भारत पर निर्भर है। फिलहाल मालदीव इन दिनों एक बुरे दौर से गुजर रहा है और उसका भाग्य श्रीलंका जैसा ही हो गया है। यदि अदालतों से न्याय नहीं मिलता है तो संभावना जताई जा रही है कि एक बार फिर यामिन सत्ता में वापस लौट सकते हैं। अमेरिकी space construction company Orbital Assembly Corporation का दावा है कि वह साल 2025 में स्पेस होटल खोलेगी। कंपनी ने होटल का नाम भी तय कर लिया है। दुनिया का यह पहला स्पेस होटल होगा। ऑर्बिटल असेंबली का दावा है कि वोयाजर स्टेशन में एक साथ 400 लोगों के ठहरने की सुविधा होगी। इसे 2027 में खोला जा सकता है, जबकि पायनियर स्टेशन में 28 लोग रहते हैं। इसे दो साल बाद 2025 तक चालू किया जा सकता है। दरअसल US based space hotel plan करने वाली कंपनी ऑर्बिटल स्पेस अंतरिक्ष में दो होटल बनाने की योजना पर काम कर रही है। पहला स्पेस 2025 में शुरू होगा, जबकि दूसरा 2027 में। कंपनी ऑर्बिटल स्पेस के प्लान पर साल 2019 से डिजाइन और कॉन्सेप्ट को लेकर कार्य किया जा रहा है। यह होटल के बड़े पहिए जैसा होगा, जो धरती की परिक्रमा करता रहेगा। अंतरिक्ष निर्माण ऑर्बिटल स्पेस की देखरेख में इस होटल को तैयार किया जा रहा है। पहले स्पेस होटल में कुल 28 लोग रह सकेंगे, जबकि दूसरे वॉयेजर स्टेशन में एक राउंड में 400 लोगों के ठहरने की व्यवस्था उपलब्ध होगी। दूसरा स्टेशन साल 2027 तक बनकर तैयार होने का दावा किया जा रहा है। अंतरिक्ष में हवा के अतिरिक्त कुछ भी नहीं, वहाँ होटल की सुविधा कितना मुश्किल काम है, इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। इस स्पेस में होटल स्थापित करना मुश्किल काम है। ऐसे में इसकी सुविधा लेने के लिए लोगों को भारी भरकम रकम भी चुकानी पड़ सकती है। हालांकि कंपनी की ओर से अब तक होटल के प्राइस को लेकर कोई खुलासा नहीं किया गया है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।